हेलो एवरिवन कैसे आप सब मैं आशा करता हूँ कि आप सब खुश होंगे और सुस्ट होंगे आज ही इस डूडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे प्रोड़क्ट के बारे में जहां पर अगर आप इंवेस्ट करोगे तो वहां पर आपको मिल जाएंगे काफी सारे ओफ्शन अपनी मिचॉरिटी टर्म्स को लेके या कहें कि आपकी रिस्क की जो टर्म है आप खुड डिसाइड कर सकोगे क्योंकि इस प्लान के वारे में आज आपको बताने वाला हूँ उसमें आपको शॉर्ट टर्म के लिए भी रिस्कवर मिलता है और medium category के लिए भी risk cover आपको मिलता है और उसी plan के अंदर आपको long term के लिए भी risk cover मिलता है उसी तरीके से short term के लिए benefit, mid category के लिए benefit and long term के लिए benefit आपको मिलता है अधिक तर हमने जिन plan के लिए भी भी बात करिये वहाँ पे हमें 16 साल लगातार pay करना है तब 25 से साल पर maturity मिल दी है लेकिन आज ये conventional plan में आपको बताने जा रहा हूँ जिसमें ऐसी कोई भी जंजट आपको बिल्कुल face नहीं करना पड़ेगा इवन दो अगर आप financial planning कर रहे हैं और आपकी इज 18 साल से लेके 45 years की है तो आपके लिए ये एकदम बहुत अच्छा options होगा क्योंकि आजकल एकदम trend में है कि हम लोग क्या चाते हैं कि हम एक ऐसा insurance plan चाते हैं जहाँ पर हमें कम समय के लिए invest करना पड़े और maximum time के लिए हमें वहाँ पर benefit मिले, risk cover मिले तो यही options मैं आपको बताने वाला हूँ तो चानने के लिए video को इन तक जरूर देख और अगर आप नए हो तो चैनल को subscribe करो bell icon पे click करो क्योंकि आपको यहाँ पे मिलती है free key financial advice और इसके साथ ही आपकी सुविदा के लिए मैंने description में अगर आप उनको जाके देखते हो तो आपको पता चल जाएगा मैं ऐसा क्यूं कह रहा हूँ अगर आप सभी का आपके इस अपने प्यारी चैनल पर जर्नली क्या होता जब आप किसी life insurance के अंदर जाते हो तो आप क्या देखते हो वहाँ पर कि अगर 25 years का प्लान है तो आपको 20 years minimum वहाँ पर प्रिमियम पे करना पड़ता है या कहो कि 21 years का प्रिमियम है तो आपको 17 years तक प्रिमियम पे करना है profit बराबर ही होता है जादा नहीं होता है कुछ ऐसा है सच बहुत जादा हो जाए प्लान टेबल नंबर 830 जैसा यह प्लान है वैसा ही इसका काम है जी हाँ बिल्कुल आपको लिमिटेड प्रिमियम यहाँ पे करनी होती है यहाँ पर आपको टेक्स सेविंग होती है जब तक आपको प्लान चलेगा टेक्स की सेविंग रहेगी अपको टोटली टेक्स्री मिलेगी ठीक है तो यह पूरी तरीके से कन्वेंशनल प्लान है जहाँ पर आपकी सेविंग और रिक्स कवर दोनों को आपकी नीट के अकॉर्डिंग बैलेंस किया गया है कि आप किस समय चाते हो क्योंकि इसके अंदर मिचॉरिटी के जो आफ्श साल जी नहीं only eight years आपको यहाँ पर premium pay करना है इसमें दो option है जर्नली nine years और eight years अगर आप nine years पे करते हो तो भी okay है eight years पे करते हो तो भी okay हो उसी के according आप maturity अपने आप यहाँ पर choose कर सकते हो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया document बड़े simple है जैसा आप जानते हो screen पर है आपकी अब इसका शमर्शोड की अगर बात करें तो इसमें minimum शमर्शोड जो है वो three lakhs से स्टार्ट होता है maximum कोई limit ने depend on your income और इसके साथ अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कि इसमें loan की facilities का क्या option है इसमें surrender value कम मिल पाती है या कहे कि directly कि money liquidity का कैसा option है देकि money liquidity का other plans से better ही है कैसे other plans के अंदर आपको three year तक premium pay करना होता है loan या surrender के लिए यहाँ पे only two years आपको pay करना होता है और इसके साथ में एक चीज़ और है कि मालीजे आपने decide कि है कि आप nine years तक premium pay करेंगे और 21 years पे आप maturity लेना चाहते है suppose for an example तो ऐसे मे क्या होगा आपने nine years मालीजे premium pay कर लिया और उसके बाद अगर आप loan के लिए जातो दसवे year में या ग्यारवे साल में तो ऐसे में आपकी जो paid up value है उसका 90% तक आपको loan मिल सकता है जबकि other plan के अंदर क्या होता तो जब आपकी paid up value होती थी उसका 80% तक मिल पाता था but अगर पास साल premium pay करने के बाद या दो साल premium pay करने के बाद ने loan के लिए apply करते हो तो paid up value का आपको 80% तक loan मिल पाएगा surrender value वही आप जानते हो commonly इस वाली वीडियो को जाके देख लिए जर्नली सभी plan में लगबग लगबग सेम सा ही है अब अगर हम बात करें यहां पे death benefit की जैसा कि आप जानते हो generally कि अगर आपने plan अभी आपका start हुआ है और starting में ऐसा कुछ हो जाता है तो obvious सी बात है कि आपने premium pay करा है अगर आपने term rider नहीं लिया है तो जो premium आपने pay किया होगा वह आपको मिल जाएगा policy बंद हो जाएगी बट अगर आपने term rider लिया होगा तो obvious सी बात है जो term rider का जो amount का वो मिल जाएगा आपको और आपका premium भी वापस मिल जाएगा अब बात करते है term rider नहीं है लेकिन DAB rider लिया हुआ है और तीन साल के बाद ऐसा कुछ होता है और accident से होता है तो DAB के बारे में बता जेता हूँ जिसको हम that additional benefit बोलते है जिसमें अगर accidents अगर depth जली होता है वो भी आपको मिलता summer short के साथ तो ऐसे में आपका डवल हो जाता है तो इसका calculation अभी आपको मैं देखा हूँगा एंट तक वीडियो को देखते रहना अब बात करते हैं maturity की maturity पर आपको आपका summer short bonus और financial bonus आपको मिल जाता है financial bonus के बारे में अगर जानना चाते हो तो रेवरी जाके देख लेना इसमें मैंने बताया हुआ है information भी शेयर की हुई है तो इस plan के बारे में हम बात क्यूं कर रहे हैं इस plan के बारे में हम इसलिए बात कर रहे हैं अगर आपकी age 18 से लेके 45 साल के बीच में है और आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आपके लिए यह अब तक का LIC की तरफ से मैं कहूंगा कि एक one of the best options available है अगर आप एक ही insurance plan चाते हो वो भी saving purpose से चाते हो only तो term rider के साथ आप इस plan को ले लो यह सबसे best option आपके लिए रह सकता है वैसे तो security के purpose से LIC का जीवन लक्षे better कोई plan है नहीं अगर आप security को मंदेज़ज़र रखते हैं तो बट अगर आप saving और risk cover का combination देखते हो तो यह plan सबसे ज़्यादा best है क्यों अगर आपकी उमर मालीजे 20 या 25 साल की है और आप इस plan में आ जाते हो तो आपको premium time यहाँ पर select करना 9 years तो 9 years तक अगर आप premium pay करोगे तो आपके उपर आने वाले जब तक कि आपकी upcoming generation आएगी तब तक आपकी maturity के chances भी आ जाएंगे और इसका other benefit क्या है अगर आप इसकी maximum time को select कर लेते हो 21 years का maturity और 9 years का premium अगर आप select कर लेते हो तो यहाँ पर job amount pay करोगे जितना return आपको जीवला भी other किशी product में मिलता है उसके आसपस return आपको इसमें भी मिलता है मतलब job amount pay करोगे उसका multiply 3 से कर लेना वो return आपको मिल जाता है जैसा कि अभी आप screen पर देख रहे हो हमने यहाँ पर summer short select किया हुआ है already देख रहे हो आप यहाँ पर इस calculation का जाओता आप screen short लेके रख सकते हो और अगर मुझे आप Instagram पर follow कर सकते हो और Facebook page पर भी आपको मैंने दोनों handle नीचे आपको यहाँ पर show हो रहे होंगे screen पर जाके आप इनको follow कर लोगे कि अगर आप वहाँ पर जाके मैं follow करते हो तो जो भी आपके questions है आपको instant वहाँ पर answer दे सकते हैं हम Instagram पर और Facebook पर active हैं तो वहाँ पर आपको directly आपको answers मिल जाएंगे अब बात करते हैं आज की financial advice के बारे में जब भी आप किसी life insurance को enroll करते हैं उसमें invest करने जा रहे होते हैं तो सबसे पहले आपको दो चीजे बिलकुल ध्यान में रखना होता है आपकी income का कितने percentage आप invest कर सक नमबर वन नमबर टू जो आपकी age के according आपको कौन सा plan profit दे रहा है अगर आप यह दो चीजे अगर आप ध्यान में रखते हो तो आप एक सही life insurance अपने लिए विलकुल सही choose कर सकते हो normally क्या होता है कि हम क्यो life insurance के नाम से एकड़म कट से जाते हैं हम यह सोचते कि अगर हम life insurance म मतलबी यह होता है कि वो long term के लिए आपको discover दे ना कि 2, 3, 4, 5 साल या 10 साल के लिए आप life insurance लिते क्यों हो life insurance में क्यों money लगाते हो only saving के लिए ऐसा तो बिलकुल भी नहीं है क्योंकि saving के इतने सारे options available है आपको खुद अगर saving करनी है तो आपके पास PPF options available है इस वीडियो को जाके दो को पूरे detail मिल जाएगी अगर आप one time investment करना चाते हो तो आपके पास options available है जीवन शान्ती या other बहुत सारे options available है mutual funds available है बट हम insurance में क्य liability के बिना मिले मतलब की tax free मिले कि खाथ हम यह भी चाहते है कि कल को अगर हमें कुछ हो जाए तो हमारा पैसा मरे नहीं तो ऐसा option हमें मिलता है सिर्स life insurance में और इसके लिए हम company का background हमें हमेशा चेक करना चाहिए कि कौन से company का background कितना अच्छा है या उसकी monopoly कितनी अच्छी है क इतने टाइम से market में उस जरूरी बात कि इसका जो claim ratio है वो कैसा उसके लिए आप इस studio को देख लेना सबका claim ratio आपको पता चल दा है इस plan के अंदर आपको facility available क्या है कि आप long term के लिए risk cover ले सकते हो लेकि short term के लिए premium pay करोगे traditional plan से बिलकुल भी अलग अगर वीडियो अच्छ नहीं होती है इसलिए वो financial crisis को खुदी invitation दे लेते हैं तो इसलिए वीडियो को आप जादा से जादा शेयर करें और चैनल को subscribe करें चलता हूं विदा लेता हूं आपसे अब मिलता हूं अगली वीडियो में तब तक के लिए खुश रहिए मुस्कराते रहिए जय हिंद जय भ चिछ रहिए अब अब ऑल्गा से भीयो मुस्तमे हूं